हेलो, welcome back. मैं हूं Mandeep Kaur. मैंने घर पे हेयर स्मूथनिंग की है और मैंने उसके लिए वीडियो भी बनाया है स्पेशल आपके लिए। अगर आप घर पे स्मूथनिंग करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख के स्मूथनिंग कर सकते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, नहीं भी समझ आए तो आप प्लीज़ दोबारा देखिए। उससे पहले कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। हेयर स्मूथनिंग का जो मेरा रिज़ल्ट आया है वो बहुत ही अच्छा आया है। मैंने पहले पार्लर में दो बार मैं स्मूथनिंग करवा चुकी हूँ। थर्ड टाइम मैंने घर पे खुद ही ट्राई किया है। तो वो कैसे मैंने किया है उस वो आप आगे देखेंगे किस तरह मैंने स्मूथनिंग की है, कौन से प्रोसेस से निकलना पड़ता है। और थोड़ा टाइम ज़रूर लग जाता है, पाँच छः घंटे ज़रूर लग जाते हैं, मेहनत होती है, लेकिन आपके पार्लर के पैसे ज़रूर बच जाते हैं। तो सबको पता है जो करवाते होंगे स्मूथनिंग या स्ट्रेटनिंग करवाते होंगे पार्लर में आजकल पैसे चार्जेस बहुत हैं। इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप घर पे ट्राई करें। लेकिन एक बात ज़रूर मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ कि अगर आपने कभी भी स्मूथनिंग या स्ट्रेटनिंग नहीं की है तो प्लीज़ आप घर पे ट्राई मत करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि मेरे बालों का रिज़ल्ट अच्छा आया है तो आपका भी आएगा। क्योंकि मैंने फ़र्स्ट टाइम घर पे ट्राई नहीं किया है, मैं घर पहले दो बार बाहर करवा चुकी हूँ, तो उस इसलिए मैंने थर्ड टाइम घर पे ट्राई किया है। क्योंकि ये जो क्रीम होती हैं, कोई भी ब्रांड की क्रीम हो, ये केमिकल बेस होती हैं, तो इसका आपको कोई साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, आपके बालों पे कोई एलर्जी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कि उसका रिज़ल्ट सही ना आए आपसे, क्योंकि आपने कभी पहले करवाई नहीं है। तो इसलिए मैं, अगर आप पहले करवा चुके हैं तो आप घर पे ट्राई कर सकते हैं। जो हेयर स्मूथनिंग है वो मैंने लोरियल ब्रांड की की है। ब्रांड चाहे कोई भी हो, मैट्रिक्स हो, बेला हो, लोरियल हो या कोई भी और ब्रांड की आप स्मूथनिंग करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन उनका जो प्रोसेस है कैसे करनी है वो सेम होता है सबका। और उसके बाद जब आप आप शैम्पू वगैरह यूज़ करना है तो आपको जो भी ब्रांड की आपने स्मूथनिंग करनी है उसी ब्रांड के ही शैम्पू वगैरह आपको यूज़ करने हैं। तो मैंने loreal xtenso का जो स्मूथनिंग की है तो आप देख सकते हैं मेरे बाल। और उसके लिए मैंने ये जो loreal xtenso का जो स्मूथनिंग करते हैं तो उसके लिए ये वाला शैम्पू यूज़ करना है।
ये स्पेशल स्मूथनिंग के लिए ही आता है। ये वाला शैम्पू यूज़ करना है। मैं इन सब प्रोडक्ट के जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये शैम्पू यूज़ करने के बाद आपको ये हेयर मास्क यूज़ करना है। ये है हेयर मास्क, आप अच्छे से देख सकते हैं। ये यूज़ करना है। शैम्पू यूज़ करने के बाद हेयर मास्क को अप्लाई करना है अच्छे से बालों पे। उसके बाद उसको पाँच सात मिनट उसको अप्लाई करके रखना है। उसके बाद सिंपल पानी से धो लेना है, मीन्स शैम्पू यूज़ नहीं करना है। उसके बाद आपको सीरम यूज़ करना है। सीरम मैं बायोलेज की यूज़ कर रही हूँ, ये मुझे बहुत अच्छी लगती है। पहले भी मैं ये यूज़ कर चुकी हूँ, ये भी यूज़ मैं करूँगी। और लॉरियल की भी आती है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे बाल गीले ही होते हैं, थोड़े से सूख सूख जाने के बाद समझो थर्टी फोर्टी परसेंट बाल सूख जाएं, उसके बाद आपको सीरम अप्लाई करनी है। तो ये थे कुछ टिप्स जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। और अगर आप स्मूथनिंग करना चाहते हैं तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। अगर आपको अच्छी लगी और आपने ट्राई किया तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और फर्स्ट टाइम यूज़ करने वालों के लिए मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप मत कीजिए। जो पहले करवा चुके हैं कोई स्ट्रेटनिंग या स्मूथनिंग या Rebounding कुछ भी करवा चुके हैं और वो घर पे ट्राई कर सकते हैं, वो स्मूथनिंग कर सकते हैं।
तो ये ये है मेरे बाल जो इस तरह से बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं। सबसे पहले आ, मैंने इनको वॉश कर लिया है। इसमें कोई भी ऑयल या कुछ किसी भी तरह का कोई प्रोडक्ट यूज़ नहीं किया होना चाहिए। आ, बाल धो के मैंने इनको ड्राई कर लिया है। अब इसको कॉम्ब कर रही हूँ। यहाँ इस तरह से मैंने इसको दो पार्ट्स में आ, कर लिया है। अब इसके दो पार्ट को चार पार्ट करना है, दो दो पार्ट्स को चार पार्ट्स में इस तरह डिवाइड कर लेना है। तो जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं बिल्कुल इसी तरह ही करना है आपको। तो बार बार इसको कॉम करके मैं सीधा कर रही हूँ। इसको जो भी आपके पास क्लिप अवेलेबल हों टाई करने के लिए वो यूज़ कर लेने हैं। तो अब दो एक साइड से मैंने दो पार्ट्स कर लिए हैं, डिवाइड कर लिया है बालों को। इसी तरह इधर से भी इसी तरह मैं इनको अलग-अलग इस तरह टाई कर लूँगी। तो अब ये जो पीछे के बाल हैं, जितना आप देख रहे हैं ना, यहाँ से लेना है नीचे से बिल्कुल बिल्कुल थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी जितना आप देख रहे हैं ये मैंने ली है। इस तरह से इनको स्ट्रेट कर लेना है। तो आपके पास स्ट्रेटनर और हेयर ड्रायर भी होना चाहिए। तो इस तरह से सबसे पहले इनको अच्छी तरह स्ट्रेट कर लेना है। जितनी अच्छी तरह स्ट्रेट करोगे उतनी ही अच्छी स्मूथनिंग होगी। तो इस तरह से मैंने एक पार्ट को स्ट्रेट कर लिया है और अब बाकी के पार्ट्स भी इसी तरह, जैसा आप देख रहे हैं ना मेरे हाथ में कितने क्वांटिटी ली है मैंने बालों की, इतने इतने बिल्कुल जितने कम बाल लोगे उतनी ज़्यादा अच्छी स्मूथनिंग होगी, सॉरी स्ट्रेटनिंग होगी। इस तरह से सभी बालों को पूरे दोनों साइड से जो मैंने चार पार्ट्स में डिवाइड किया था सबको इस तरह से मैंने स्ट्रेट कर लिया है। तो आप चाहें तो दूसरी बार फिर से इनको स्ट्रेट कर सकते हैं ताकि अच्छे से स्ट्रेट होने चाहिए। इसी तरह फिर मैंने इनको चार पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है स्ट्रेट करने के बाद, क्योंकि अब हमको क्रीम अप्लाई करनी है। इसके बाद आपको ये ग्लव्स ज़रूर चढ़ा लेने हैं क्योंकि ये केमिकल बेस्ड है क्रीम। ये देखिए, ये loreal xtenso जो क्रीम है, एक पैकेट 125 ग्राम का आता है। दो पैकेट हैं, दोनों अलग-अलग हैं। एक स्मूथनिंग का होता है, एक होता है न्यूट्रलाइजिंग क्रीम। सबसे पहले स्मूथनिंग क्रीम हमको यूज़ करनी है। ये loreal xtenso की स्मूथनिंग क्रीम है। अगर आपके बालों की लेंथ ज़्यादा है तो आप दो पैकेट ले लीजिए या बड़ा पैकेट ले लीजिए इसके लिए। तो इस तरह जैसा आप देख रहे हैं बिल्कुल थोड़े-थोड़े बाल लेके, जितने कम क्वांटिटी में आप बाल लोगे उतनी अच्छी इसको ये क्रीम जो है अच्छे से अप्लाई होगी। तो इस तरह आपको अप्लाई कर लेना है सभी बालों पे। और स्कैल्प से आपको एक डेढ़ इंच नीचे ही रखना है। स्कैल्प को ये क्रीम टच नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भी टच नहीं होनी चाहिए स्कैल्प को ये क्रीम। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। तो इस तरह से इस तरह से इसको रब करते हुए इस तरह से इसको क्रीम को पूरी पूरे बालों पे अप्लाई कर लेना है। बहुत ही अच्छे से, कोई भी बाल छूटना नहीं चाहिए। और इस तरह बिल्कुल स्ट्रेट करते हुए इस तरह क्रीम अप्लाई करना है। ये प्रोसेस बहुत जल्दी हो जाता है, इसको बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, मीन्स ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इस तरह जो हमने बाल डिवाइड किए थे वो एक एक पार्ट खोलते हुए इस तरह से अप्लाई करते जाना है। बिल्कुल पीछे जो हमने क्रीम लगाई है वो भी बिल्कुल सीधे रहने चाहिए बाल आपके। ये अप्लाई करने के बाद मैंने इसको थोड़ा सा सीधा कर लिया है, कॉम्ब कर लिया है। और इसकी टाइम लिमिट होती है, ज़्यादा टाइम इसको छोड़ना नहीं है क्रीम को। तो ये मैंने बाल अभी धो लिए हैं। मैंने सिर्फ इसको 25 से 30 मिनट बालों को, बालों के ऊपर ये क्रीम छोड़ दी है। उसके बाद मैंने बालों को वॉश कर लिया है।
उसके लिए शैम्पू यूज़ नहीं करना है, जस्ट आपको क्रीम वॉश करनी है। उसके बाद मैंने हेयर ड्रायर से बालों को ड्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं बालों की लुक काफ़ी चेंज हो गई है। एक ही एप्लीकेशन से मीन्स एक ही क्रीम अभी यूज़ की है मैंने। अब दोबारा फिर से बाल बिल्कुल ड्राई होने चाहिए, बिल्कुल भी गीले नहीं होने चाहिए बाल आपके। तो इस तरह फिर से इनको चार पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है। तो अब मैं इसको फिर से स्ट्रेट करने वाली हूँ बाल थोड़े थोड़े लेके, जैसे हमने पहले किए थे, बिल्कुल अच्छी तरह ये वाला जो पार्ट रहेगा बिल्कुल अच्छे से इसको स्ट्रेट करना है बालों को। तो ये ही मेन इसका प्रोसेस है कि जितने अच्छे से आप स्ट्रेट करोगे बाल उतना ही अच्छा रिज़ल्ट आएगा। तो ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। फर्स्ट क्रीम यूज़ करके ही इतना अच्छा फील हो रहा है मुझे। तो उसके बाद ये देखिए इस तरह से शाइन भी करने लगे हैं बालों में, आपने देखा। अब ये लोरियल न्यूट्रलाइजिंग जो क्रीम है, दूसरा पैकेट ये यूज़ करना है। इसके लिए भी मैंने ग्लव्स चढ़ा लिए हैं। तो अब इसको अभी सेम इसका प्रोसेस है, इसको भी इसी तरह से फिर से बालों को चार भागों में बांट लेना है, इसको डिवाइड कर लेना है इस तरह से। तो वही सेम प्रोसेस है, इसका भी इसी तरह इसको यही क्रीम, ये जो क्रीम है इसको भी इसी तरह ही अप्लाई करना है। तो जो पहली वाली क्रीम थी उसको मैंने 25 से 30 मिनट तक उसको लगाई रखा था, उसके बाद मैंने hair wash किए थे। तो उसके बाद ये जो न्यूट्रलाइजिंग क्रीम है इसको ज़्यादा टाइम नहीं रखना है, इसको बस आप 10 से 15 मिनट तक ही रखें। उसके बाद इसको सिंपल वॉश कर लें, कोई शैम्पू यूज़ नहीं करना है। इस तरह से देखिए मैं किस तरह इसकी मालिश कर रही हूँ। <laughs> इस तरह करना है आपको भी, बिल्कुल स्ट्रेट रहने चाहिए बाल आपके। तो इस तरह मैंने अप्लाई कर लिया है। तो अभी इसको 10 से 15 मिनट रखने के बाद मैंने बालों को धो लिया है। तो अभी इसको अच्छे से बिल्कुल खींचना नहीं है, आराम से इसको कॉम्ब कर लेना है। कॉम्ब करने के बाद इसको ड्राई कर लेना है बालों को। जो हेयर ड्रायर है तो हेयर ड्रायर आप यूज़ कीजिए, अच्छा रहेगा अगर आप हेयर ड्रायर यूज़ करोगे इस प्रोसेस के दौरान। नहीं भी है तो आप फिर नेचुरल सुखा सकते हैं बालों को, लेकिन अच्छे से सुखाइए। ये देखिए इसका जो मेन रिज़ल्ट आया है, बहुत ही अच्छे, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आया है बालों पे, बहुत शाइन कर रहे हैं। और बस जितनी आप केयर करोगे उतने ज़्यादा लंबे समय तक बाल अच्छे रहेंगे।
इस प्रोसेस के बाद आपको तीन दिन तक
तीन दिन तक आपको बालों को स्ट्रेट ही रखना है। बिल्कुल इसको किसी रबर बैंड से बांधना नहीं है। बिल्कुल इसको इकट्ठे नहीं होने देना है, फोल्ड नहीं होने देना है। बिल्कुल भी इसको गीला भी नहीं होने चाहिए। तीन दिन तक बालों का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना होता है ताकि इसका रिज़ल्ट अच्छा आ सके। इसका जो मेन रिज़ल्ट आता है वो तीन दिन के बाद जब हम hair wash करते हैं तभी आता है। तो इसके लिए तीन दिन तक ये कड़ी तपस्या करनी पड़ती है बालों के लिए। जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि आ, स्टार्टिंग में बताया था कि आ, बाल वॉश करने हैं। जैसे तीन दिन बाद बाल आपको वॉश करने हैं तो वही शैम्पू जो मैंने आपको पहले दिखाया है वो शैम्पू से और वो मास्क यूज़ कर लेना है आपको। अगर आप स्मूथनिंग कर रहे हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका रिज़ल्ट किस तरह से आया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.